तो हेलो नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, आप देख रहे हैं आप ही का अपना Pyare with PC YouTube channel और मैं आपका साथी आपका दोस्त प्रीतम प्यारे। दोस्तों, Parivar Pehchan Patra यानी फैमिली आईडी अगर आप ऑनलाइन डाउनलोड करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में हम यही सीखेंगे कि Parivar Pehchan Patra online download कैसे किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और सीखना शुरू करते हैं कि Parivar Pehchan Patra online download कैसे होता है। तो दोस्तों, आपको पता है कि Parivar Pehchan Patra Haryana में अब कितना महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट बन चुका है। इसके बिना आप कोई भी काम नहीं कर सकते। और दोस्तों, अगर आपको फैमिली आईडी की कहीं आवश्यकता पड़ती है तो आप चिंता में पड़ जाते हैं कि अब हम फैमिली आईडी कहाँ से लाएं, कहाँ से मिलेगी, क्या करें। तो दोस्तों, आपको चिंता करने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं होती है। अगर आपके पास फ़ोन है तो आप अपने फ़ोन से ऑनलाइन ही फैमिली आईडी का प्रिंट निकाल सकते हैं। कैसे निकालना है तो चलिए दोस्तों, कंप्लीट प्रोसेस आपको बताते हैं। दोस्तों, प्रोसेस बिल्कुल आसान है। आपको क्या करना है, आपको आ जाना है गूगल क्रोम के ऊपर या किसी भी ब्राउजर को आप ओपन कर सकते हैं। इसके सर्च बार में यहां पर आपको लिखना है ट्रिपल पी हरियाणा, यानी यहाँ पर आप पीपीपी हरियाणा लिख सकते हैं, फैमिली आईडी हरियाणा लिख सकते हैं, Parivar Pehchan Patra भी लिख सकते हैं। दोस्तों, जैसे आप इसे सर्च करते हैं तो आपके सामने जो पहला ही ब्लू लिंक आ रहा है, इस पर दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करते हैं आप हरियाणा Parivar Pehchan Patra की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आपको थ्री डॉट पर जाना है और इसे डेस्कटॉप साइट में आपको ओपन कर लेना है ताकि ये जो विंडो है वो कंप्यूटर और लैपटॉप जैसी दिखने लगे और आपको इसे यूज करने में आसानी हो। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा सिटीजन कॉर्नर का। इस वाले ऑप्शन पर दोस्तों आपको क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं अपडेट फैमिली डिटेल, इस वाले ऑप्शन को आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, येस और नो की। अगर दोस्तों आपके पास फैमिली आईडी नंबर है तो आपको येस करना है, और अगर आपके पास फैमिली आईडी नंबर नहीं है, आप अपनी फैमिली आईडी को अपने आधार कार्ड नंबर से निकालना चाहते हैं तो आपको नो करना है। तो चलिए हम येस कर देते हैं, फैमिली आईडी नंबर है। दोस्तों यहां पर आने के बाद भी अगर आपके पास फैमिली आईडी नंबर नहीं है तो आप फॉरगेट your family ID पर क्लिक करके आधार नंबर डाल सकते हैं। दोस्तों यहां का डायरेक्ट लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा, जिस पर क्लिक करके आप सीधे इस पेज पर आ जाएंगे। यहां पर दोस्तों अगर आप फैमिली आईडी से सर्च करना चाहें तो यहां पर अपनी फैमिली आईडी डाल सकते हैं। अगर आप आधार से सर्च करना चाहें तो फॉरगेट your family ID पर क्लिक करके आधार नंबर डालकर चेक कर सकते हैं। तो चलिए फैमिली आईडी नंबर डालते हैं और सर्च पर क्लिक कर देते हैं। अब दोस्तों हमारी फैमिली आईडी के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उसके आखिरी के चार अक्षर हमें दिखाई जाएंगे। अब हमें सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। यहां पर दोस्तों हमें ओके पर क्लिक कर देना है।
अब दोस्तों फैमिली आईडी से जो मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है उस पर जो ओटीपी आया है वो ओटीपी चार डिजिट का दोस्तों ओटीपी आएगा। वो ओटीपी यहाँ पर आपको फिल करना है। और ये जो दो संख्याएं आप देख रहे हैं इनके बीच में अगर माइनस का निशान है तो दोनों संख्याओं को घटाकर उत्तर यहाँ पर लिखना है, अगर प्लस का निशान है तो दोनों संख्याओं को जोड़कर उत्तर यहाँ पर आपको लिखना है। और दोस्तों आपके सामने अगर इस प्रकार स्टार बना हुआ है, दो, दोनों संख्याओं को मल्टीप्लाई करके उत्तर यहाँ पर आपको लिखना है और वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर देना। दोस्तों आपकी फैमिली आईडी में जितने भी सदस्य होंगे उनकी डिटेल आपको यहां पर दिखाई जाएगी। अब दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करना है। अब दोस्तों जैसे ही आप नीचे आएंगे तो आपके सामने एक ऑप्शन दिखेगा प्रिंट पीपीपी फॉर्म स्टेप। इस वाले ऑप्शन पर दोस्तों आपको एक बार क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपके सामने बिल्कुल जो नई फैमिली आईडी है वो ओपन हो जाएगी। अब दोस्तों इसे आप यहां से प्रिंट कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप लैपटॉप या कंप्यूटर से इस प्रोसेस को कर रहे हैं तो आपके सामने जो प्रिंट वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक करके आप पीडीएफ बना सकते हैं और प्रिंट भी निकाल सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप इस प्रोसेस को फोन से कर रहे हैं तो दोस्तों यहां से अगर आप प्रिंट करते हैं तो प्रिंट नहीं हो पाएगी। इसके लिए दोस्तों अब आपको क्या करना है, आपको चले जाना है थ्री डॉट के ऊपर। आपको इस थ्री डॉट पर दोस्तों क्लिक कर देना है। तो चलिए दोस्तों कर देते हैं। तो आपके सामने दोस्तों यहाँ पर एक शेयर का आइकन आपको मिलेगा, इस पर दोस्तों आपको एक बार क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक प्रिंट का आइकन आपको दिख जाएगा। दोस्तों इस वाले प्रिंट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों आपके सामने प्रिंट आ जाएगा। पेपर साइज पर क्लिक करके आप इसका साइज भी सेट कर सकते हैं, एक पेज पर ही इसे ला सकते हैं। अब दोस्तों आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपना जो पीडीएफ है वो बना लेना है। अब दोस्तों अगर आप वह फैमिली आईडी डाउनलोड करना चाहते हैं जो आपने साइन करके अपलोड कर रखी है, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं व्यू प्रीवियस डॉक्यूमेंट अपलोड वाले ऑप्शन पर जब आप क्लिक करेंगे तो जब आपने जोन सी फैमिली आईडी जिस समय अपलोड की होगी, यानी दोस्तों जिस समय आपने यहाँ पर साइन करके अपलोड करवाई होगी या की होगी, वहाँ वो जो फैमिली आईडी है वो यहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको साइन वाली फैमिली आईडी की आवश्यकता है या आप वो फैमिली आईडी डाउनलोड करना चाहते हैं जिसमें साइन हो, आपको उसकी अब ज़रूरत है। तो दोस्तों व्यू प्रीवियस डॉक्यूमेंट अपलोड जो आपका कर रखा है, यानी पहले जो आपने साइन करके फैमिली आईडी अपलोड कर रखी है वो यहाँ से आप निकाल सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको बिल्कुल नई फैमिली आईडी प्रिंट करनी है तो ऊपर आप प्रिंट कर सकते हैं, मैंने आपको प्रोसेस बता ही दी है। और जो आपने साइन करके फैमिली आईडी अपलोड कर रखी है वो यहाँ पर व्यू प्रीवियस अपलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करके आप क्लिक करते ही आपको डॉक्यूमेंट ओपन करना है और ओपन करते ही आपकी जो फैमिली आईडी है आपके सामने डाउनलोड होकर पीडीएफ के रूप में आ जाएगी, जो आपने जैसी अपलोड की होगी। तो दोस्तों इस प्रकार आप अपनी फैमिली आईडी का जो प्रिंट है वो ऑनलाइन ही डाउनलोड कर सकते हैं और जो आपने फैमिली आईडी साइन करके अपलोड कर रखी होगी उसका भी पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ओरिजिनल जो फैमिली आईडी है जो नई है बिल्कुल वो भी आप डाउनलोड कर सकते हैं और दोस्तों जो पुरानी साइन करके जिस समय आपने अपलोड कर रखी होगी साइन वाली की जरूरत है तो उसे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, यही जानकारी आपको देनी थी। अगर जानकारी में आपको कोई कमी लगी हो तो उसके लिए मैं दिल से माफ़ी चाहता हूँ। आगे से आपको और भी अच्छी और बेहतरीन वीडियो देखने के लिए मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को दबा लेना ताकि जो भी मैं वीडियो डालूं उसका मैसेज आप तक पहुंच पाए। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा, जय जवान, जय किसान। धन्यवाद मेरे प्यारे दोस्तों।